हलो, नमस्कार इस्टुरेक्ट, मैं पिशेक बार का ओ, भारका कलाक्स के इस YouTube चैनल में आप लोका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ, आज का जो मारे वीडियो को टापिक है वो है धातु-धातु-धातु-धातु-कर्म के प्रश्ण है, तो ये सारा हमने जो है थेउरी इ देखेगा, ताकि आप लोगों को ये सारे MCQ जो है, अच्छे से याद हो जाए, और आप लोगों के अगर एक्जाम में आए, तो आप से अच्छे से बन जाए, ठीक है, तो चलिए, स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करने पहले एक बात कहना चाहूंगा, कि अगर अभी तक नहीं किया हो, तो जल से अल सब्सक्राइब कर लीजेगा, और बैल का आइकन ज़रू प्रेस करिएगा, ताकि वीडियो को नोटिक्वेशन मिलता रहे, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को वीडियो को नोटिक्वेशन नहीं मिल पाता, देखें, और स्टार्ट करते हैं, चल तो परमाडु संग्या होता है, 19 और ये चार धातु है, कौनसी धातु है ये, चार धातु है, तो ये इसके बारे में आपको जानना जोरू रिटा, वैसे सोडियम भी क्रियासील ही धातु है, लेकिन यहां पुछा है सबसे अधिक क्रियासील कौन सा है, तो वो होगा आपक पोटेशियम, ठीक है, एसक में उपस्तीत वेर्थ पदार्थ को क्या कहते है, एसक आप लोगों को मालूम है, जिसको हम और भी कहते है, उसमें उपस्तीत वेर्थ पदार्थ को क्या कहते है, तो हमने ये पढ़ा हुआ है, बहुत अच्छे से आपको मालूम हो कि इसको गैं गैंग केहते है पीतल मिसरधाटू है देकिए ये question कई बार examों में पूशाः आछ चुका है तो पीतल मिसरधाटू है किसका तो ये है copper और zinc तो c u z n ठीक है किसका है copper और zinc ठीक है सबसे कम है ये कम है सबसे कम abhimikliya sealधाटू है उसके पाच्वा कोशन है कि सल्फाइड स का उधारन, niin तो अच्छाइड स का उधारन कॉन सा है, तो सल्फाइड byुख अधारन, क्या होगा? आरेन पाइरी क्या होगा? तामबा का क्या है ऑक्साइड है किसका ऑक्साइड है ये भी पूछा जा सकता है तो तामबा का ऑक्साइड है ठीक है याद रखेगा ये तामबा का ऑक्साइड है ठीक साथो कोशन है कि तामबा सांद्र नैंटरिक अमल से क्रियाकर गास उत्पन्न करता है कौन सी गास उत्पन्न करता है ये उत्पन्न करता है सल्फ़र डाई अउकसाइड अक्सर एकजामें पुछे आने वाला mcq है तो कौन सा है तो फीमिटाइड आप सभी को मालूM होना चाँ यह यह आयरन का मुझ की रूप में बनाया जाशकता है उसको अगात वर्धनी धातू कहेते हैं विद्दूत का सबसे अच्छा चालक कौन सा है तो आप सभी जानते है चांदी जो है विद्दूत का सबसे अच्छा चालक है वाई-उयान बनाने में उप्योग होता है तो ड्यूरे-लूमिन यह थोड़ा गलब लिखा हुआ है यहां पर इसको देख लीजेगा यह ड्यूरे लुमिन है ठीक है वाई-उयान बनाने में इसका उप्योग किया जाता है इसके अंदर ड्यूरे-लूमिन के अंदर क्या होता है 90% जो होता है यह होता है nattie poverty ie ie 10 बनाने में उप्योगी सिध तो वह सबसे अधिक सक्री धातू है। calcium silicate है calcium silicate क्या है calcium silicate अब पर निमली कित में से कौन सी द्रव अवस्ता में होती है चलिए इसका इस प्रश्ण का आंसर जो है आप लोग comment section में comment करकर बताएंगे क्योंकि ये बचपन से आप पढ़ते आ रहो हो आपको ये question मालूप होना ही चाहिए comment section में comment कर दीजिएगा प्रित्वी पर सरवाधिक पाये जाने वाली धातू कौनसी है वह है ऐल्मुनियम कौन सी धातू पाये जाती है है जिसने आर्थिक महत्री की धातू आसानी से अलग की जा सकती है कहलते हैं क्या कहलते हैं आयस के कहलाते हैं, आयस के से हम क्या करते हैं, धातू को अलग करते हैं, विजवा प्रिशने की धातूं में विद्धुत चालकता का सही करम क्या है, देखें, विद्धुत चालकता का सही करम में आप सबसे पहले किसको लाड़ोगे, तो चांदी को ही डालोगे, यहां पर दो वो tungsten का बनता है, ये भी question कई बार exam में पूछा जाता है कि बल्प के अंदर का filament किसका बना जाता है, तो tungsten का बना जाता है, ये आपको ध्यान तक ना है, और इसका सही अंसर होगा, चांदी तामा, अल्बुनियम, टंक्स्टन, ठीक है, सोने का निसकरसन मुख्यता है, किस अयसक से किया जाता है, तो उप्यूपत ये जो दो दिख रहे हैं, इनसे जो है, सोने का क्या किया जाता है, धातु के योगी, जिससे आर्थिक महत्व की धातु आसानी से अलग की जा स तुला में अधिक अभिक्रियाशील है, तो कौन सी धातु जो है, अधिक अभिक्रियाशील है, तो वो है लोहा, तामबे की अपिक्छा लोहा अधिक अभिक्रियाशील है, जल में तैरने वाली धातु कौन सी, सबसे जादा कोशन पूछा गया है, ये MCQ, सबसे जादा पू तो कॉछ से कुल गयांद हैं एक उधारान है। कॉस्वा से हैं तबाद्ध कॉछ सब्सक्रा करूंद का नाम हो सवस्ता में पाई जाती है इसका भी answer comment section में comment करिएगा ये 30 question है जिनसे आपके exam में question पूछे जा सकते हैं तो इनको अच्छे से त्यार कर लीजिए ठीक है और बड़े अच्छे से ध्यान से इनको देखिए और रयात कर डालिए ताकि यहां से कोई भी question पूछा जाए और यहीं से question पूछे आते हैं अक्सर तो आप लोग अच्छे से त्यारी यहां से कर लीजिएगा ठीक है और जितने भी question में पूछे है वो सारे comment section में comment करकर answer जरूर बताईएगा और आज से continue video जब तक आपके exam होंगे तब तक आते ही रहेंगे ठीक है तो रोज जो है अगर आप लोग ने भारगा ग्लासेस को सब्सक्राइब नहीं किया है और बैल आइकन को नहीं प्रेस किया है तो जल्दी से कर लीजिए ठीक है और नोट सम्मद्धी जानकारी के लिए मैंने आपको नबर दिया, वाट्सप नमबर उस पर आप जो है वाट्सप कर सकते हैं ठीक है एक बन फिर से यहाँ दे देते हैं k última-ग टो-कत इस नमबर पर क्या बारहinn वाट्सफ करकर नोट के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, तो आज के वीडियो में इतना ही था, जय हिन, जय भारत!